नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल एबिडेई इजी लाइफ में दोस्तों हमारे किचन में रोजाना खाना बनने में सफेद नमक का इस्तेमाल किया जाता है वैसे तो काला नमक, सफेद नमक और सिंधा नमक सभी वेंजनों में स्वाध बढ़ाने के लिए डाले जाते हैं लेकिन वरत आदी में हम सेंधा नमक नॉर्मल खाने में सफेद नमक और फूट चार्ट आदी में काला नमक का प्रियोग करते हैं दही रायता में काला नमक मिलाने से स्वाथ तो बढ़ी जाता है साथ ही ये सेहत के लिए भी फायदे मंद होता है सफेद नमक के मुकाबले काले नमक में कैलशियम, पुटेशियम और मैगनिशियम अधिक मातरा में होता है जिसके सेवन से हमारा इम्यून सिस्टम मजबूत होता है अब लोगों के मन में ये सवाल उठता है कि खाने में सफेद नमक की जगा काला नमक का सेवन करना कैसा रहेगा तो आएए जानते इस वीडियो में कौन सा नमक आपकी सेहत के लिए बहतर है आखिर कौन सा नमक चुने दोस्तो सफेद नमक से है बहतर आपके लिए काला नमक जी हाँ दोस्तो काला नमक सफेद नमक से बहतर होता है क्योंकि काले नमक में सोडियम का इस्तर बहुत अधिक होता है दूसरी और काले नमक में मिनरल्स कम होते हैं काला नमक पाचन में मदद करने के लिए जाना जाता है जबकि सफेद नमक समस्या को बढ़ा सकता है साथी सफेद नमक गुर्दे की पत्री, सिर्दर्द, उचरक्त, चाप, स्ट्रोक, सुजन, आदी की संभावना को भी बढ़ा सकता है दर असल दोस्तों सफेद नमक को बनाने में धेरो मशीन को प्रोसेस में लाया जाता है जिसके कारण इसमें पोटेशियम, आयोडेट और अलुमीनियम सिल्केट जैसी हानिकारक तत्व आ जाते हैं जिसका सेवन करने से बॉड़ी में टिश्यू डैमेज होने लगते हैं और घातक बिमारियों का होने का खत्रा बढ़ जाता है वहीं काले नमक थोड़े से ही प्रोसेसिंग से बनता है इसलिए काले नमक में हानिकारक एलिमेंट्स नहीं होते हैं आईए जानते हैं काले नमक के सेवन के फायदे दोस्तों काले नमक में पाए जाने वाले जादा मिनरल्स खाने के स्वाद और फ्लेवर्ट को भी अच्छा बनाते हैं काले नमक में हलके गंद जैसी खुशबू आती है काले नमक में मौझूद मिनरल्स स्कीन और बालों के लिए फायदे मंद होते हैं काले नमक के सेवन से व्यक्ति की गैस ऐसी डिकते दूर हो जाती है, साथ ही पेट हेल्दी रहता है, पोशक तत्वों से भरपूर, काला नमक एंटी आक्सिडेंट से भरपूर होता है, और इसमें सोडियम का इस तर बेहत कम होता है, पेट की समस्याओं को दूर करता है, काला वीडियों बैसकत नहीं ऐसी उसफुल वीडियो के लिए एवरीडेजी लाइप चैनल को सब्सक्राइब करें